हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने लीगल चैनल Soch Par Prahaar में। मैं हूं advocate sunny sharma और दोस्तों आज की इस वीडियो में 498A से रिलेटेड मैं आप लोगों से बात करने वाला हूं। दोस्तों 498A आज के समय पे एक ऐसा केस बन चुका है जो कि पति के भाग्य में लिख दिया जाता है शादी होते ही। मीन्स अगर आप पति हैं तो बहुत प्रोबेबिलिटी है कि शादी होते ही अगर कुछ विवाद होता है तो आपके ऊपर ये मुकदमा दर्ज हो जाए, क्योंकि दोस्तों ये एक ऐसा मुकदमा है कि कभी भी आज के समय पे कुछ भी होता है तो एकदम से पुलिस को कंप्लेंट दे दी जाती है और हस्बैंड के ऊपर 498A और मैक्सिमम टाइम उसके घर वाले भी इस मुकदमे में इन्वॉल्व होते हैं, यानी कि एक अननेसेसरी का मुकदमा आपके ऊपर पड़ जाता है। दोस्तों देखिए, पहले के समय पे कहा जाता था कि कोर्ट कचहरी से बहुत दूर रहना चाहिए, जो कि आज के समय पे भी सही बात है, क्योंकि इसमें आना आसान होता है, निकलना मुश्किल होता है। और लोग, पुराने लोग आप देखो कोर्ट कचहरी से दूर ही रहते थे। अगर ऐसा कुछ हो भी जाता था तो कोशिश करते थे कि कोर्ट में ना जाना पड़े। और आज के समय पे बिल्कुल बच्चों का खेल बन चुका है, हर घर से वाइफ या हस्बैंड कोर्ट में जा ही रहा है, हर मामला कोर्ट में जा रहा है, हर पांच घर में से चार घर टूट रहे हैं, यानी कि कोई भी कोर्ट में जाने में जरा भी परहेज नहीं कर रहा है, जिसका खामियाजा ऑब्वियसली उनको बाद में भुगतना पड़ता है। जितना खर्चा वो कोर्ट में कर देते हैं वो सारे पैसे से वो चाहते तो अपनी लाइफ को और उम्दा बना सकते थे और अच्छा बना सकते थे, अपने बच्चों के लिए कुछ कर सकते थे, लेकिन ऐसा नहीं है। और आप सभी लोग जो भी केसेस लड़ रहे हैं उन सबको पता होगा कि लिटिगेशन में कितने ज़्यादा एक्सपेंसिव जाते हैं। कई बार लोअर कोर्ट, कई बार हाई कोर्ट, कई बार सुप्रीम कोर्ट, बहुत सारे खर्चे आपके होते हैं, लेकिन आपके पास कोई ऑप्शन नहीं होता, आपको करना ही पड़ता है। अब लेकिन दोस्तों 498 की जहां तक हम बात करें तो 498 के मुकदमे में कितना दम होता है, आपको कितना डरना चाहिए। दोस्तों जैसे कि आजकल मैक्सिमम देखने में आता है कि 498 के केस में बहुत छोटी छोटी घरेलू जो वियर एंड टीयर होते हैं उन पर जाकर के कंप्लेंट कर दी जाती है और मुकदमा दर्ज हो जाता है। कई बार तो 498 की एफआईआर ऐसी होती है कि उन्हें पढ़ के लगता है कि इसमें तो कुछ है ही नहीं, ये ऑफेंस बना कैसे और पुलिस ने इसमें एफआईआर कैसे दर्ज कर दी। ऐसे भी बहुत मामले आते हैं। अब दोस्तों ऐसे में क्या किया जाए और आपको कितना डरना चाहिए कितना नहीं। देखिए यदि 498 का सिंपल मामला है तो आपको मेरे हिसाब से डरने की आवश्यकता नहीं है कि 498 के अपराध में आपकी अरेस्टिंग नहीं होती, प्रोविजन है आपसे 41 ए सीआरपीसी का नोटिस साइन करवाया जाएगा, तो जब अरेस्टिंग नहीं है तो आप इन्वेस्टिगेशन में पूरे तरह से पुलिस को कॉपरेट कर सकते हैं, जा सकते हैं वहां पे अपनी चीजों को रख सकते हैं। सेकंड, जो इसमें बेल होती है लोअर कोर्ट से, वो भी जनरली अधिकतर जगहों पर सेम डे पर ही हो जाती है, तो कोई प्रॉब्लम उसमें भी नहीं आती है। हाँ, अगर 498 के साथ कुछ ऐसी चीजें हैं जो एक्चुअल में जिसके प्रूफ लड़की के पास है, लाइक 313 उसने लगवा रखा है कि आपने उसका अबॉर्शन करवाया, या उसने 377 लगवा रखा है कि आपने अननेचुरल उससे संबंध बनाए और उसका कोई एविडेंस भी उसने दाखिल किया है, या फिर आपने डाउरी ली है और वो डाउरी आपके अकाउंट में शो हो रही है, यानी लड़की वालों की तरफ से आपके अकाउंट में 5 लाख या 10 लाख रुपए गए हैं और वो ऑन रिकॉर्ड है। अब वो चाहे किसी भी वजह से गए हों, लेकिन वो तो उसको यही कहेंगे कि हाँ भाई ये हमने इसको डाउरी दी थी। तो इन सारे केसेज में प्रॉब्लम थोड़ी आ सकती है आपको, क्योंकि वहां पर एविडेंस आपके खिलाफ है तो धाराएं भी नहीं हटती, और कुछ धाराएं ऐसी हैं जिनमें बेल भी तुरंत नहीं होती है। यदि मामला ऐसा है तो फिर ऐसे में आपको अरेस्टिंग स्टे की तरफ बढ़ना चाहिए इनिशियली, और इनिशियली अरेस्टिंग स्टे में जाके वहां से अरेस्टिंग स्टे लाना चाहिए, उसके बाद इन्वेस्टिगेशन में सहयोग देना चाहिए और फिर उसी अरेस्टिंग स्टे को आधार बनाते हुए आपको लोअर कोर्ट से भी बेल लेनी चाहिए। अब दोस्तों बात आती है एंटीसिपेटरी बेल कहाँ तक कारगर होती है इन मामलों में। देखिए मेरे हिसाब से तो एंटीसिपेटरी बेल में नहीं जाना चाहिए, यदि आपका मामला बिल्कुल सिंपल है तो सीधा डिफॉल्ट बेल लेनी चाहिए, और यदि आपके मामले में कुछ संगीन धाराएं हैं तो ऐसे केस में आपको सीधा हाईकोर्ट जाना चाहिए। और अगर आप एंटीसिपेटरी बेल में जाते भी हैं तो वो अपने परिवार वालों की तरफ से जा सकते हैं, क्योंकि ऐसा है कि परिवार वालों की generally anticipatory bail one shot में ही हो जाती है, ईजिली आपको मिल जाती है। आप अपनी तरफ से अगर एंटीसिपेटरी बेल में जाते हैं और अगर उसको कोर्ट खारिज कर देता है तो फिर आपको उसके अगेंस्ट हाई कोर्ट में जाना पड़ेगा। तो इससे बेटर है कि आप डायरेक्टली हाई कोर्ट में एक पिटीशन दायर कर दें। अगर घर वालों की तरफ से चाहते हैं तो आप लोअर कोर्ट से एंटीसिपेटरी बेल ले सकते हैं, और मैक्सिमम मामलों में ऐसा होता है कि एंटीसिपेटरी बेल की जरूरत भी नहीं होती, डिफॉल्ट बेल से ही अपना काम चल जाता है। तो कुल मिला के 498 का कितना प्रेशर है ये मैं आपको बताना चाहता था, कितना इसमें डरने की आवश्यकता है, इस केस में क्या हो सकता है क्या नहीं वो तो मैंने आपको बताया, लेकिन साथ साथ ये भी एक सच्चाई है कि यदि आप इस केस में इन्वॉल्व हो जाते हो, चाहे भले ही पूरा का पूरा झूठा केस हो, चाहे भले ही छोटी धाराएं लगी हो, चाहे भले ही आपकी अरेस्टिंग ना हुई हो, चाहे भले ही आपको बेल जल्दी मिल गई हो, लेकिन एक मुकदमा आपके ऊपर दर्ज हो गया, मीन्स उस मुकदमे को तो आपको अगले कई सालों तक झेलना ही पड़ेगा, एक प्रेशर में तो आप रहोगे। और प्रॉब्लम ये भी है कि यदि ये 498 है दूसरे शहर में दर्ज है तो इतना दूर आपको ट्रैवलिंग भी करनी पड़ेगी। अगली प्रॉब्लम ये है कि क्रिमिनल ऑफेंस है, जो नौकरी वाले लोग हैं या जिनकी नौकरियां लगने वाली हैं वहाँ वेरिफिकेशन में मामला अटक जाएगा। जो लोग बाहर फॉरेन में जाना चाहते हैं वहाँ पे भी उनको प्रॉब्लम आ सकती है, जरूरी नहीं है आए बट आ सकती है अगर अपोजिट पार्टी कोर्ट को कहती है कि भाई जब तक ये ट्रायल चल रहा है तब तक ये बाहर ना जा पाए और कोर्ट ऐसा कोई आदेश पारित कर देती है, या अपोजिट पार्टी या कोर्ट पासपोर्ट अथॉरिटी को कुछ भेज देती है इस मामले से रिलेटेड, तो पासपोर्ट अथॉरिटी अगर उस पर एक्शन ले लेती है तो ऐसे में आपके बाहर जाने में भी प्रॉब्लम आ सकती है। यानी कुल मिला के प्रभावित तो कहीं ना कहीं हम होते ही हैं, चाहे कितनी ही सरल एफआईआर क्यों ना हो। इसलिए दोस्तों दोनों ही चीज़ें हमें ध्यान में रखनी चाहिए कि हमारे पक्ष में कितनी चीज़ें हैं और हमारे विपक्ष में कितनी चीज़ें हैं, उसके बाद ही आप सही तरीके से इसे लड़ सकते हैं। दोस्तों जब भी आप इस तरह के मामलों को डील करते हैं तो शांत रह करके डील कीजिए। अगर आप शांत रह कर डील नहीं करते हैं, आप थोड़ा जल्दी में रहते हैं, तो फिर ऐसे में चीज़ें कई बार ख़राब हो जाती हैं। इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। बहुत ही पेशेंस के साथ केस लड़े जाते हैं। यदि आप उतावलेपन में केस लड़ते हैं कि बस अगली डेट पे सब कुछ हो जाए जो आप चाह रहे हैं, ऐसा कोर्ट में कभी नहीं होता। हाँ, इसका नुकसान जरूर होता है। तो यदि आप में से कुछ लोगों का बिहेवियर भी ऐसा है तो आप उस बिहेवियर को चेंज कीजिए यदि आप सक्सेसफुल इन मुकदमों को लड़ करके जीत हासिल करना चाहते हैं। एक और बिहेवियर होता है दोस्तों, बहुत से लोगों का बिहेवियर होता है लड़ने झगड़ने का। ऐसे मैंने बहुत सारे लोग देखे हैं जिनके ऊपर 498 चल रहा है। भाई ये तो देखो क्लियर है कि यार वो प्रताड़ित तो है, जिसके ऊपर 498 चल रहा है उलझन में तो है, लेकिन दोस्तों इसका ये मतलब नहीं है कि आपको अपना मेंटल बैलेंस खो करके हर किसी से लड़ना शुरू कर देना है। मेरे पास कुछ केस ऐसे आए हैं जहां पर कुछ लोग ऐसे रहे कि उनका 498 चल रहा है, अब जो कोर्ट में गए तो वो पेशकार से लड़ने लग गए कि भाई ऐसा क्यों हो रहा है, वैसा क्यों हो रहा है, ये डेट क्यों नहीं लग रही, वो डेट क्यों नहीं लग रही, कानून बताने लगे, या जाकर के ऑफिस के बाबू से लड़ने लगे, या जाकर के अपने वकील साहब से लड़ने लगे, या ये बोलने लगे मैं जज की कंप्लेंट कर देता हूँ। इस तरह की चीज़ें करने लगते हैं। दोस्तों देखिए एक सिस्टम बना हुआ है और दोस्तों यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें गलत हो रही हैं, वो हमें भी पता है और आपको भी पता है। लेकिन दोस्तों अगर आपको प्रैक्टिकली चलना है तो इस तरह से आप नहीं चल सकते, इस तरह से गाड़ी नहीं चलेगी। तो सिस्टम में चीज़ें गलत भी हैं, अगर आप इस तरह से डील करोगे और सोचोगे कि मैं आगे निकल जाऊंगा, नहीं, इतने ऑब्स्टेकल बीच में क्रिएट हो जाएंगे कि आप आगे बढ़ नहीं पाओगे। आगे बढ़ना है तो बहुत सारी चीज़ों को बर्दाश्त भी करना पड़ता है और प्रैक्टिकल अप्रोच रखते हुए आगे बढ़ना पड़ता है। लड़ाई झगड़ा आपको किसी प्रकार की राहत नहीं देगा, बल्कि आपको और दस चीज़ों में उलझा के रख देगा। दोस्तों बस जस्ट ये मेरी ओपिनियन है, बाकी आप जैसा सही समझे कर सकते हैं, क्योंकि अल्टीमेटली मामले आपके हैं और उसका जो भी कॉन्सिक्वेंस आना है वो आपके सामने आना है। यहाँ तो केवल हम जानकारी दे सकते हैं जो कि रोज़मर्रा की ज़िंदगी में हम लोग देखते हैं कि लोगों के सामने क्या प्रॉब्लम्स आ रही हैं। चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में नई लीगल जानकारी के साथ मैं आपसे फिर मिलता हूँ। तब तक के लिए good bye and thank you for watching. Take care.